हेलो माय डियर स्टूडेंट्स, तो आज स्टार्ट करते हैं Exercise 12.2। तो क्या लिखा है, explain why there are two scale on protractor. ये पूछ रहा है कि प्रोटेक्टर पे दो स्केल क्यों होते हैं। देखो दो स्केल मतलब क्या था, इससे पहले का तुमने वीडियो देखा होगा ध्यान से। देखिए स्केल नीचे लिखा है 40, देखो ध्यान से दिख रहा है, ठीक है, यस। ये नीचे लिखा है 40, 30 और एक ऊपर लिखा है 140, 50, 160, 170, ठीक है। ये तो ये दो स्केल हो गए, ये क्या हो गया, दो स्केल हो गए। तो पूछ रहा है कि प्रोटेक्टर पे ये दो स्केल क्यों होते हैं। ये इसलिए होते हैं ताकि हम दोनों तरफ से क्लॉकवाइज, क्लॉकवाइज जैसे क्लॉक घूमता है जिस तरफ उसे हम कहते हैं क्लॉकवाइज, और जिस अपोजिट डायरेक्शन में <clears throat> क्लॉक नहीं घूमता है, जैसे क्लॉक ऐसे चलता है ना, ये क्लॉकवाइज, और इसे हम कहते हैं एंटी क्लॉकवाइज। तो हम दोनों डायरेक्शन से, चाहे लेफ्ट राइट या क्लॉकवाइज एंटी क्लॉकवाइज, आसानी से मेजर कर सकें, इसलिए हमें चाहिए होता है दो स्केल। तो लिखा हुआ मैंने answer, so that we can measure angles conveniently from both direction, that is clockwise anti clockwise, मतलब कि लेफ्ट और राइट दोनों तरफ से, यहाँ से और यहाँ से, दोनों तरफ से मेजर कर सकें, इसलिए हमें यहाँ पे दो स्केल चाहिए होती है। Okay, can you place either side of angle through 0 degree and get the same angle measure? नहीं भैया, नहीं कर सकते, no, as both side give different measure due to the change in the direction. दो डायरेक्शन चेंज करेंगे, मतलब ये है कि अगर ऐसे रखें तो ये जो एंगल होगा ये एंगल होगा, ये अलग अलग एंगल्स हैं, ये और ये एंगल्स क्या होंगे, अलग होंगे, जितनी इसकी मेजर होगा उसका मेजर होगा वो अलग होगा, बस यही बात कहा गया, ठीक है। दो थर्ड क्या लिखा है, what angle has the same measure on both side, मतलब both inner and outer scale. तो देखो कौन सा एंगल दोनों में सेम है, इनर और आउटर में, तो वो 90 डिग्री है। कौन सा है, 90 डिग्री, तो 90 डिग्री दोनों में सेम है, right. Explain how two scale of protractor are related. तो मैं एक्सप्लेन करना है किस तरह से दो स्केल जो होते हैं ऊपर नीचे वो रिलेटेड है। तो देखो किसी भी पॉइंट पे देखो इन दोनों का सम कितना होगा, 180। किसी भी पॉइंट पे देखो तो दोनों का सम कितना होगा, 140 प्लस 40 तो कितना है 180। तो sum of inner and outer scale is 180। Sum of inner and outer scale is 180, ठीक है ना, 180 होता है किसी भी पॉइंट पर हम देखेंगे। आई होप यहाँ से समझ में आएगा, किसी को डाउट नहीं होगा। चलो करते हैं फिफ्थ। देखो इससे पहले मैंने एक्यूट एंगल क्या होता है, ऑब्ट्यूज एंगल क्या होता है, सब बता रखा है, उसकी बहुत ज़रूरत पड़ेगी यहाँ पर। इसमें लिखा है ड्रॉ एन एक्यूट एंगल, कोई भी एक्यूट एंगल ड्रॉ करो भाई, 90 से कम एक्यूट एंगल हो जाता है। मैं पेन से बना रहा हूँ, तुम लोग पेंसिल से बनाना। तो ये 90 से कम मैंने बना दिया, ठीक है। कितने का बनाया कोई लिखा नहीं कितने का बनाना है, इसलिए हम जितने चाहे उतने का बना सकते हैं। तो ये हो गया ए बी और सी। इसने कहा मेजर करो, उनका नाम दो, ए बी सी नाम दे दिए। देन मेजर, इसको आप मेजर करते हैं, तो मेजर करते हैं कितना है ये, तो ये एक्यूट एंगल है और ये है हमारा twenty, twenty one, twenty two, twenty three, twenty three, ये कितना है 23। तो angle A B C is equal to 23 degree, ठीक है। और ये 90 से कम है तो ये एक्यूट हो गया। क्वेश्चन नंबर 6 में क्या है, ड्रॉ एन एंगल, ये सारे एंगल को बनाना है, then class इनको क्लासीफाई करना है कि ये 90 डिग्री है, कि ऑब्ट्यूज एंगल है, कि एक्यूट एंगल है, राइट एंगल है, ये सब हमें बता के कि रिफ्लेक्स है, ठीक है ना। तो इसे करते हैं, बहुत आसान है, मैं दो इसमें सारे नहीं कराऊंगा। देखो 90 डिग्री बनाना सबसे ईजी है। अगर हम 90 डिग्री की बात करें तो 90 डिग्री बनाना सबसे ईजी है। पहले एक लाइन खींच लो, यहाँ पे ले जाओ, यहाँ सॉरी थोड़ा सा अलग हो गया, हाँ ठीक है। तो ये हो गया हमारा 90 डिग्री। 90 डिग्री के लिए हमेशा इस तरह बनाते हैं, ठीक है ना। तो ये कैसा एंगल है, ये राइट एंगल है, ये कैसा है, राइट एंगल, ठीक है। एक तुम्हें बता देता हूँ ऑब्ट्यूज, ऑब्ट्यूज मतलब 190 से ग्रेटर, तो ये तुम्हारा ऑब्ट्यूज एंगल है। मैं वैसे बता देता हूँ ये क्या है, ऑब्ट्यूज एंगल। और ऑब्ट्यूज एंगल कैसे बनाएंगे, बस 90 से, सॉरी 150 बनाना बहुत आसान है। ये रखे, इस साइड से स्टार्ट किया हूँ तो यहाँ इनर स्केल 0 से लेके ये 90 हो गया और ऑब्ट्यूज आ गया, ये 150 आ गया। याद रखना यहाँ से स्टार्ट किए हैं इसलिए 0 से स्टार्ट किया हूँ, यहाँ से स्टार्ट होता तो यहाँ के 0 स्टार्ट होता। ये इधर से देखोगे तो 30 है, इधर से देखोगे तो 180 है, सॉरी 150 है। सी, सी कितना है, 21, 21 बनाना बहुत आसान है। 21 मतलब एक्यूट एंगल, ठीक है। ये क्या है, ये ऑब्ट्यूज हो गया। तो पहले इसे बना लेते हैं। फिर मैंने इधर ही से स्टार्ट किया है तो 0 से स्टार्ट हो रहा है, राइट, 20 और ये रहा 21। तो वो 20 के ऊपर एक लाइन जो जाओगे वो कितना होगा, 21। तो ये क्या है, एक्यूट एंगल, ये क्या है, एक्यूट एंगल। इसी तरह से तुम 240 बना लोगे, वो ऑब्ट्यूज होता है। जीरो, अगर तुम्हें जीरो बनाना है तो ये रहा जीरो, परेशान मत होना, जैसे जीरो, ठीक है, ये जीरो बना हुआ है एग्जैक्टली जीरो, तो जीरो डिग्री बन जाएगा और ये बन जाएगा तुम्हारा क्या, जीरो डिग्री, ठीक है ना। थ्री सिक्सटी, थ्री सिक्सटी कैसे बनाएंगे, थ्री सिक्सटी वही बहुत आसान है। ये देखो ये रहा थ्री सिक्सटी, इधर बना लिया तो ये क्या हुआ थ्री सिक्सटी, तो ये थ्री सिक्सटी बन जाएगा। फंसेगा तुम लोग को टू फोर्टी, टू फोर्टी तुम्हारा रिफ्लेक्स एंगल है, हाँ मैं बताऊँ वन एट्टी भी तो आप बन जाएगा। वन एट्टी कैसे बनेगा, वन एट्टी ये बना हुआ है, ध्यान से देखो, तो ये स्ट्रेट लाइन गई है और ये, ये वन एट्टी, ये स्ट्रेट, इसे क्या कहते हैं, स्ट्रेट एंगल, ठीक है। फोर्टी फाइव बन जाएगा तुम लोग का, जो फंसेगा तुम लोग को फंसेगा तुम लोग को टू फोर्टी।
तो 240 कैसे बनाएंगे? तो 240 बनाने के दो तरीके हैं हमारे पास, ठीक है ना, यहाँ डी था ना ये, यस, ठीक है। तो पहले सबसे ये बात समझो, 240 के लिए जब ऐसा तुम्हें देखिए 180 से बड़ा, तो तुम इसको पहले 360 से माइनस करो, ये कितना हो जाएगा 0 2 1। अब 120 तो बना सकते हो ना, 120 तो बना सकते हो। तो मैंने कहा ये लिया 120, वेट इधर है, ठीक है ना, तो ये 120 है, तो ये हिस्सा 120 है, तो ये तुम्हारा होगा 240, और इसे कहते हैं हम लोग रिफ्लेक्स। ये सबसे आसान तरीका है इसे बनाने का, रिफ्लेक्स एंगल। कैसे भाई, 360 से माइनस कर लिए, जितना आया उतना बना दो इस साइड, ये इतना 120 होगा, ठीक है ना, क्योंकि टोटल एंगल 360 होता है। टोटल कितना होता है 360, पूरा एक कंप्लीट एंगल जो होता है वो 360 होता है। तो ये हमारा 120 है, तो ये हमारा कितना होगा 240। चलो देखो सेवेंथ में क्या है, सेवन है give two example for environment. तो भाई अपने मन से होमवर्क है तुम्हारा, दो एग्जाम्पल दो, राइट एंगल, स्ट्रेट और कंप्लीट एंगल। 8 क्या है, इन एंगल्स को मेजर करना है, एंगल है ना, तो मेजर करना मतलब बुक पे रखो, इसे मेजर करो और बता दो कौन कितने का है, तो तुम्हें खुद से कर लेना, बहुत आसान है, ठीक है, कोई डाउट होगा तो पूछ लेना। नाइन्थ क्या लिखा है, on the observation, on the basis of your observation, on the basis of your observation identify the acute, right, obtuse and straight angle from the following. जो पीछे लिखा हुआ है इन फिगर में से हमें बताना है कि एक्यूट एंगल कौन सा है, ऑब्ट्यूज एंगल कौन सा है, स्ट्रेट एंगल क्या है। ओके, तो देखो 9 का ए, इसमें बताओ, अ, राइट एंगल कहाँ होगा, तो हमें बताना पड़ेगा राइट एंगल, तो मैं लिख देता हूँ राइट, सिर्फ देख के बताना, नाप के नहीं, on the basis of your observation. तो ये राइट एंगल क्या होंगे, तो इसमें राइट एंगल देखो A O C, angle A O C, और एंगल कौन सा होगा, angle B O C, right. उसके बाद अगर इसमें स्ट्रेट एंगल पूछा जाए, और क्या पूछा था, स्ट्रेट ना, तो स्ट्रेट एंगल बात करें तो कौन सा होगा, एंगल ए ओ बी, जो स्ट्रेट लाइन है उसे हम कहेंगे क्या, स्ट्रेट एंगल। स्ट्रेट एंगल पूछा है ना हमें, यस स्ट्रेट एंगल पूछा है, ठीक है। I hope यहाँ तक समझ आएगा, कोई डाउट नहीं होगा, ठीक, डाउट होने पे पूछ लेना, राइट। चलो आगे देखते हैं बी, यहाँ भी ऑब्जर्वेशन देख के बताना है, तो भाई पहले बता देता हूँ मैं इसमें राइट एंगल सारे हमें देख के बताने हैं सिर्फ। राइट एंगल कौन कौन से हैं, angle X O Z, X O Z है ना, और एंगल वाई ओ जेड। अब बताते हैं एक्यूट एंगल, कौन कौन सा एक्यूट एंगल है इसमें? Angle X O V, angle V O Z, angle Z O W और एंगल डब्ल्यू ओ वाई, जो 90 से छोटे वो सारे हो गए एक्यूट एंगल। उसके बाद क्या बताना हमें? ऑब्ट्यूज, ठीक है ना। उसके बाद क्या बताना हमें? ऑब्ट्यूज। तो ऑब्ट्यूज कहाँ कौन से है इसमें? तो ऑब्ट्यूज एंगल यहाँ क्या है <clears throat> देखना पड़ेगा फिगर को। देखो तो ऑब्ट्यूज एंगल की बात करें तो ऑब्ट्यूज एंगल कौन कौन से है इसमें? एंगल एक्स ओ डब्ल्यू और angle Y O V, Y O V. और स्ट्रेट कौन सा है? स्ट्रेट तो एक ही है, एंगल एक्स ओ वी, ठीक है ना, एक्स ओ वाई। तो सी खुद से कर लेना, राइट, सी खुद से कर लेना, बहुत बड़ा नहीं है, बहुत टफ नहीं है। आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर 10 में। 10 में क्या लिखा है? 10 में लिखा है find the measure of the angle form by the hand on the clock in the following. जो क्लॉक बनाता है एंगल वो हमें फाइंड करना है, फाइंड द मेजर ऑफ, ठीक है ना। तो ये बहुत आसान है, ठीक। पहला देख के हम वैसे बता सकते हैं ये कितना होगा, 180। दूसरा बी, दूसरे में बचा है 8, 8। एक बात तुम्हें बताऊं, तो इस सवाल को मैं कमेंट करने का तरीका बताऊं और ये बेस्ट तरीका है, इसके अलावा कोई तरीका अप्लाई मत करना, ठीक है, मेजर नहीं, और आज सीख लो और ज़िंदगी भर अप्लाई करना। देखो टोटल एंगल कितना होता है हमारे पास, 360, और ये आवर्स में चल रहा है ना, घंटों में चल रहा है। एक दिन में कितने घंटे होते हैं? एक दिन में, एक दिन मतलब कि एक पूरे राउंड कंप्लीट करेगा, पूरा 360 कंप्लीट करेगा, कितने घंटे होते हैं? बारह, बारह घंटे। तो डिवाइड करो कितना आता है ये, 30। तो यानी 1 आवर एंगल मतलब एक घंटे में 30 डिग्री होगा। एक घंटे में कितना होगा? 30 डिग्री होगा। इस बात को हमेशा रखना, ठीक है ना। हमें टोटल 12 से डिवाइड क्यों किया? क्योंकि पूरा कंप्लीट में सिर्फ 12 होते हैं। कंप्लीट में कितने होते हैं? 12 होते हैं, 12 एंगल्स होते, आवर होते हैं और 360 पूरे एंगल्स होते हैं। तो बोला बी वाले में बोला है क्या 8, तो 8 आवर्स में कितने एंगल्स होंगे? इसको 30 से मल्टीप्लाई कर दो, आ जाएगा 240 डिग्री। ये 8 आवर्स पे हो गया। सी, सी में कितने बनाए ये? आ, ये 11 से है ना, 11 बचे हैं, तो 11 मल्टीप्लाई 30, तो ये कितना होगा 33 डिग्री, इतने डिग्री हो जाएगा। और डी में कितना बच गया है? डी में बच गया हुआ है 5, तो 5 मल्टीप्लाई 30 और ये हो जाएगा 150। ओके, बात समझ में आ गई। चलो ये वीडियो बहुत लेंथी हो रहा है, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, फिर इसका आगे बताता हूँ, ठीक है। तब तक के लिए thank you, have a nice day, take care.